Assalamualaikum, welcome to SaM Stitching channel. कैसे हैं आप सब? I hope ठीक होंगे। आज के इस वीडियो में हम ये वाला बहुत ही खूबसूरत सा daman design बनाएंगे। चलिए जी डिज़ाइन बनाना स्टार्ट करते हैं। डिज़ाइन बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए होगी पेपर पट्टी। पेपर पट्टी की लंबाई है तेरह इंच और चौड़ाई है दो इंच। इसके ऊपर हमने दो दो इंच के गैप पर निशान लगाने हैं, इस साइड पर भी। और फिर इन निशानों को मिलाते हुए यहाँ पर स्ट्रेट लाइंस ड्रा कर लेंगे। ये देखिए कुछ बॉक्सेस बन गए हैं। अब इनको कट करके अलग-अलग कर लेंगे। ये मैंने दो कपड़े की पट्टियाँ कट की हैं, इनकी चौड़ाई है तीन इंच। अब इन पीसेस को इन पट्टियों के ऊपर रखकर गरम इस्त्री की मदद से पेस्ट कर लेंगे। अब दूसरे पीस को भी रखेंगे। याद रहे कि पेपर पट्टी की चमक वाली साइड नीचे की तरफ होनी चाहिए। एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर देंगे और फिर इनको भी अलग-अलग कर लेंगे। एक पीस को लेंगे, उसकी तीन साइडों पर पेपर पट्टी के बिल्कुल साथ साथ सिलाई लगानी है और एक साइड पे सिलाई नहीं लगानी। शुरू से डबल सिलाई करेंगे। एंड से भी डबल सिलाई करेंगे। इसी तरह से बाकी के पीसेस को भी सिलाई लगा लेंगे।
ये जी सारे पीसेस को सिलाई लग गई है। अब साइडों से थोड़ा थोड़ा कपड़ा छोड़ते हुए एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर देंगे। कोनों को गोल कर देंगे। ये जी सारे पीसेस का एक्स्ट्रा कपड़ा कट करके कोनों को गोल कर लिया है। अब इनको सीधा करेंगे। कैंची की नोक की मदद से इसके कोने ठीक कर लेंगे। फिर यहाँ से भी इस कपड़े को अंदर की तरफ टर्न करके प्रेस कर लेंगे ताकि ये अपनी जगह पर बैठ जाए। फिर यहाँ पर गुम तुरपाई कर लेंगे। गुम तुरपाई पर मैं पहले ही वीडियो अपलोड कर चुकी हूँ, आप मेरे चैनल विजिट करके देख सकते हैं। उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। गुम तुरपाई करने के बाद ये कुछ इस तरह से है। ये मैंने सारे पीसेस को सीधा करके प्रेस करके गुम तुरपाई भी कर ली है। अब इनको मोती लगा के जोड़ लेंगे। अगर आप मोती नहीं लगाना चाहते तो आप वैसे भी इसको टांके लगा कर जोड़ सकते हैं। सारे बॉक्स शेप को मोती लगा के जोड़ लिया है। ये एक कमीज़ की फ्रंट पार्ट की दामन वाली साइड है। सेम कलर में ही मैंने एक स्ट्रिप कट की है जिसकी लंबाई है दो इंच। इसको हाफ हाफ इंच फोल्ड करके प्रेस कर लिया है और इसकी चौड़ाई दामन की चौड़ाई की जितनी है। इस पट्टी को दामन की सीधी साइड पर ऐसे रखकर यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे। ये जी सिलाई भी लग गई है। इसको टर्न करके प्रेस कर लेंगे। ये दामन वाली साइड है। ये मैंने एक और कपड़े की पट्टी कट की है, उसके अंदर डेढ़ इंच चौड़ी पेपर पट्टी को पेस्ट कर लिया है और इस तरह से फोल्ड करके प्रेस कर लिया है। अब इन पीसेस को इसके अंदर रख कर सिलाई लगाएंगे।
ये जी सिलाई भी लग गई है। अब इसको इस तरफ करेंगे और इस पीस को इसके ऊपर उल्टा करके रखेंगे। दोनों की सीधी साइडें आपस में मिली हुई होनी चाहिए। फिर इस कपड़े के ऊपर यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लगाने के बाद ये कुछ इस तरह से है। अब इसको सीधा करेंगे, इसको अंदर की तरफ टर्न कर देंगे और फिर एक दफ़ा प्रेस कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर तुरपाई कर लेंगे और साइडों से इसकी फिनिशिंग कर लेंगे। तो ये रही इसकी फाइनल लुक। I hope अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस कर लें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।